सो हे गाइस, स्वागत आपका एक बार फिर से आप ही के यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में बात करेंगे भाई Axita Cotton लिमिटेड को लेकर। Axita Cotton लिमिटेड आप लोगों ने देखा होगा एक टेक्सटाइल इंडस्ट्री कंपनी है और इस स्टॉक के अंदर आपने पीछे भी देखा होगा अभी रिजल्ट्स आए, अच्छे खासे रिजल्ट्स आए, लेकिन स्टॉक में फिर भी गिरावट। और इसके और पीछे की अगर हिस्ट्री के बारे में बात करें तो ये स्टॉक कभी अस्सी रुपये प्लस निकला था। जी हाँ, अस्सी रुपये प्लस निकला। वहाँ पर स्टॉक में एक हैवी ऑपरेटर गेम चल रहा था जहाँ पर बड़े प्लेयरों ने अपना पैसा निकाला। उसके बाद स्टॉक सीधा डंप हुआ और ये स्टॉक आकर डटा पच्चीस छब्बीस के आसपास। और वहीं पर हमें जो स्टॉक है ये कंसोलिडेट करते हुए नजर आ रहा था। जब इस स्टॉक का रिजल्ट आया था I think ये ट्वेंटी नाइन के आसपास था, ट्वेंटी नाइन थर्टी के आसपास, और वहाँ से स्टॉक टूटा और नीचे में ही आ गया था ट्वेंटी सिक्स के आसपास। ठीक है, फिर हमारे पास कमेंट आए थे, हमारी जो रिजल्ट्स की मैंने वीडियो डाली थी उसके ऊपर कि सर रिजल्ट्स अच्छे आए हैं लेकिन फिर भी स्टॉक क्यों टूट रहा है। देखो भाई, सिर्फ और सिर्फ ऑपरेटर गेम की वजह से, और गिरावट भी कुछ ज़्यादा नहीं हुई थी। ये जो स्टॉक है आपको मैंने पहले भी यही बताया था, नीचे में देखो भाई ट्वेंटी फाइव और ऊपर में क्या है थर्टी, इसी लेवल के बीच में तब से लेकर अब तक कंसोलिडेट कर रहा है। जब ऑपरेटर गेम की वजह से स्टॉक टूटा तो भी ट्वेंटी फाइव के आसपास आया, वहाँ से ट्वेंटी फाइव से थर्टी के आसपास चला जाता है, फिर स्टॉक में गिरावट, लेकिन समझोगे तो उसी लेवल के बीच में काफ़ी टाइम से कंसोलिडेट कर रहा है। और अभी पीछे एक अपडेट हो रहा है, जब ये स्टॉक था I think twenty five के आसपास पहुंचा हुआ था, नीचे ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी फाइव के आसपास, वहाँ पर न्यूज़ आए कि कंपनी की तरफ से जो ना अभी तेईस तारीख को एक बोर्ड मीटिंग रखी जाएगी। ठीक है, मैंने उसके बारे में बताया था और आपको ये भी बताया था कि इसी न्यूज़ की वजह से स्टॉक में फिर से वापसी हो सकती है और ये स्टॉक में भी ऊपर में आपको थर्टी रुपये तक के जो मूवमेंट्स है वो यहाँ से दिखा सकता है। और वही हुआ, ट्वेंटी फाइव से स्टॉक चला और अभी के टाइम पहुंचा हुआ है साढ़े अट्ठाईस के आसपास। तो स्टॉक में काफ़ी अच्छी जो रैली है वो नीचे के भाव से अगर देखें तो वो बन चुकी है। ठीक है, और ये तेज़ी क्यों बनी है, क्योंकि कंपनी ने अनाउंस किया कि वो ट्वेंटी थर्ड ऑफ नवंबर को जो होगी इसकी बोर्ड मीटिंग, उसके अंदर बोनस जो ना भी कंपनी बांटेगी, यानी कि बोनस के बारे में अनाउंसमेंट करेगी किस रेशो में जो कंपनी अपने शेयर होल्डर्स को बोनस देने जा रही है। और यही एक न्यूज है जिसकी वजह से स्टॉक में वापसी फिर से हो सकती है भाई। बाय होल्ड सेल आपके ऊपर खुद के जो ना भी ये डिपेंड रहेगा कि आपको करना है वो तो कहाँ पर खरीदना कहाँ पर बेचना वो तो आपके ऊपर डिपेंड है। लेकिन जो खबरें आ रही हैं, जो न्यूज़ आ रही है, जिनसे लगता है कि स्टॉक में फिर से वापसी आ सकती है, वो आपसे मिस नहीं होगी। तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करके रखिए भाई। तो चलिए देख लेते हैं कल के क्या कुछ मोमेंटम हो सकते हैं। स्टॉक में हाई वॉल्यूम जरूर आ रही है, ये भी ध्यान में रखो। चार पॉइंट छह मिलियन यानी कि छियालीस लाख के करीब वॉल्यूम आई और आज जो स्टॉक है फिर से तीन परसेंट के करीब चढ़ा है, लेकिन अपने बाउंड वीक हाई से स्टॉक अभी भी आपको ये लगभग पैंसठ से छियासठ परसेंट की गिरावट में दिखाई दे रहा है। ठीक है, R S I M F I है, ये ठीक ठाक रेंज में है। और अभी जो कंपनी है वो कल के दिन आप लोगों को पता होगा अभी जो अभी अपने सॉरी क्वार्टर टू रिजल्ट तो इसके पहले आ चुके हैं, अपने जो ये बोनस है उसके बारे में बताएगी। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो अभी ये स्टॉक नीचे में छब्बीस के आसपास आया था और वहाँ से अभी के टाइम अगर देखें सोलह नवंबर की बात है ये, उसके बाद स्टॉक में तेजी और ये साढ़े अट्ठाईस के भाव में पहुंचा हुआ है। और आप लोग देखोगे भी यहाँ पर ऑपरेटर गेम देखने को मिला मैं, ठीक है, यहाँ पर जो वॉल्यूम आई ना ये ऐसे नहीं आई थी, बड़े प्लेयरों ने दबाकर माल निकाला स्टॉक में तेजी के बाद जो क्रैक्स हुए ना वो बीस बीस परसेंट से स्टॉक टूटा भाई। और आप लोग देख सकते हो भी लगभग इक्यासी के भाव में स्टॉक था वहाँ पर, और वहाँ से स्टॉक में जो गिरावट बनी वो नीचे में आपको सत्ताईस, पच्चीस, फिर वहाँ से स्टॉक ऊपर पहुँचा इकतीस, ठीक है। उसके बाद जो स्टॉक है वो यहीं आप लोग छब्बीस, पच्चीस, ऊपर में तीस, इसी के बीच में जो है अभी कंसोलिडेट करते हुए नजर आ रहा है। और अभी के टाइम फिर जो स्टॉक है वो अस्सी अट्ठाईस के आसपास पहुंचा, अट्ठाईस पॉइंट चार पाँच पर रुपये के आसपास है। और यहाँ से देखते भी क्या कुछ मोमेंटम स्टॉक के बनेंगे और पीछे के रिजल्ट्स भी उससे भी शानदार रिजल्ट्स हमें देखने को मिले, प्रॉफिट में इजाफा हुआ है, रिवेन्यू में इजाफा हुआ, सब कुछ में हमें इजाफा देखने को मिला है। तो चलिए आपको दिखा लेते हैं अभी डाटा और कल के क्या कुछ लेवल्स इसके बन सकते हैं और स्टॉक में फिर से वापसी की उम्मीद जगी है। तो देख लेते भी कहाँ तक जाने की संभावना है यहाँ से। और कल की जो अपडेट है वो आपसे मिस नहीं होगी, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करके रखिए भाई। तो यहाँ पर आप लोगों को जो डाटा देखने को मिला, प्रीवियस क्लोजिंग क्या थी इसकी सत्ताईस रुपये पैंसठ पैसे, ओपन हुआ अट्ठाईस पचास, लो स्टॉक सॉरी हाई गया अट्ठाईस पिचहत्तर, लो लगाया अट्ठाईस पैंतीस, यानी प्रीवियस क्लोजिंग से स्टॉक ऊपर में रहे। क्लोजिंग अट्ठाईस पैंतालीस के आसपास देखने को मिली। ऐसे में मार्केट प्राइस के ऊपर एक पाँच हज़ार सतासी क्वांटिटी का बाय ऑर्डर लगा है। डिलीवरी पोजीशन की अगर बात की जाए तो शानदार, लगभग साढ़े छप्पन परसेंट के करीब डिलीवरी उठी है। शेयर ट्रेड हुए सैंतीस लाख चवालीस हज़ार और इक्कीस लाख बाईस हज़ार के करीब डिलीवरी उठी है। डिलीवरी बहुत अच्छी उठ रही है, ठीक है। एक बाय ऑर्डर भी आया है तो स्टॉक में कल फिर तेजी के संकेत हैं। तो चलिए भाई कल पता चल जाएगा किस रेशो में बोनस देगी। डेट वगैरह भी I think कल के दिन आ जाए तो अच्छी बात है, अगर नहीं आएगी तो वो बाद में जैसी आएगी उसके बारे में भी आपको बताएंगे। तो चलिए एक बार इसका चार्ट देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे जब से ये न्यूज़ आई है अभी तब से लेकर अब तक स्टॉक जो है अभी नॉन स्टॉप चला है और यहाँ पर डबल जो बॉटम है उसका पैटर्न भी हमें देखने को मिला है। उसके बाद तो स्टॉक में एक अच्छी खासी रैली जो है वो बरकरार, और पर डे जो स्टॉक है वो गैप अप में ओपन होता है, देख सकते हो पर डे गैप अप में ओपन होता है और उसी प्राइस के आसपास हमें जो है अभी टिकते हुए नजर आ रहा है, देख सकते हो, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि नेक्स्ट जो टारगेट यहाँ से हो सकता है, ठीक है, वो रहेगा हमारा ट्वेंटी नाइन रुपये थर्टी पैसे का, और उसके बाद जो है थर्टी वन रुपये के आसपास के मूवमेंट स्टॉक में बन सकते हैं। लेकिन अभी के टाइम आपको जो सपोर्ट पकड़ के चलना है, जो प्रीवियस इसका लो या फिर हाई रहा है, ठीक है, वो पकड़ के चल सकते हो। अभी के टाइम जो सपोर्ट अच्छा खासा वो तो इसके जो फिफ्टी ई एम ए और हंड्रेड ई एम ए है सत्ताईस साठ के आसपास ये लेके चल सकते हो। और जो सपोर्ट की बात करें तो देखो भी यहाँ पर ये सपोर्ट या फिर ऐसा लेके चल सकते हो जो कि रहेगा अट्ठाईस पचास के आसपास का, ठीक है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद है लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, ताकि स्टॉक रिगार्डिंग कल की अपडेट आपसे मिस ना हो। Thank you for watching the video.